साथियों, Congress की हालत Titanic जहाज की तरह है। ये हर एक नए दिन के साथ डूबती ही जा रही है। Congress के साथ जो जो इस जहाज में बैठा था वो एनसीपी की तरह या तो खुद भी डूब रहा है या उठ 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 करके जान बचाने के लिए भाग रहा है। जो आपके पड़ोस में हिंगोली से Congress सांसद महोदय हैं, वे भी इस बार चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। शरद पवार जी इस बार चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। उनके सिपाह सालार प्रफुल्ल पटेल भी चुनाव से भाग चुके हैं। साथियों, ये सभी महानुभाव एक एक करके मैदान छोड़ रहे हैं। Maharashtra में Congress इतनी कमजोर हो चुकी है कि उसके पास जितनी संख्या में विधायक है उससे ज्यादा तो गुट बने हुए हैं। सब आप में आपस में ही भीड़ लड़ भिड़ रहे हैं। जब इस तरह की महामिलावट हो तो क्या ये दल Maharashtra का भला कर पाएंगे? वो अपने विकास की सोचेंगे या फिर Maharashtra के विकास की? यहां Maharashtra में इन लोगों ने किस तरह एक आदर्श सोसाइटी बनाने की कोशिश की थी, शहीदों के परिवार को धोखा दिया था, इससे तो Nanded और पूरा भारत भली भांति परिचित है। आप जानते हैं ना वो कौन है, पता है? इस तरह के घोटालों पर नजर रखने के लिए ही हमारी सरकार ने रेरा कानून बनाया है। एक ऐसा कानून जिसकी वजह से घर खरीदने वालों की कमाई सुरक्षित हुई है, उनकी बचत सुरक्षित हुई है। देश भर में हजारों प्रोजेक्ट अब रेरा कानून से रजिस्टर्ड है और पहले जिस तरह से काले धन का खेल होता था वो भी कम हुआ है। इसका बहुत बड़ा फायदा हुआ है मध्यम वर्ग को, नौजवानों को। साथियों, एनडीए सरकार ने 5 लाख रुपए तक की आय पर इनकम टैक्स जीरो करने का जो निर्णय लिया है, वो भी नौजवानों के लिए बड़े फायदे लेकर आया है। घर खर्च के लिए, अपने कार्यों के लिए अब उनके पास ज्यादा पैसे बच रहे हैं। लेकिन मैं देश के नौजवानों को, मध्यम वर्ग को Congress की साजिश से फिर से आगाह करना चाहता हूं। Congress ने साफ कर दिया है कि वो देश के मध्यम वर्ग को स्वार्थी मानते हैं, लालची मानते हैं, इसलिए वो मध्यम वर्ग पर टैक्स का बड़ा बोझ डालने का इरादा रखती है। इतना टैक्स कि मध्यम वर्ग की करम, कमर टूट जाए। भाइयों बहनों, आज मैं अनुभव से कह सकता हूं, अगर देश को चलाने में सबसे बड़ी ताकत कहीं से मिलती है तो मध्यम वर्गीय परिवारों से मिलती है। वो कायदे कानून का पालन करते हैं, वे सरकारी खजाने में अपने से जो भी बचता है देते हैं और इसी से देश चलता है। ये Congress पार्टी मध्यम वर्ग को अपना दुश्मन मानती है। आप हैरान हो जाएंगे, अभी Congress का एक ढकोसला पत्र आया है, 50-55 पन्नों का ढकोसला पत्र आया है। आने वाले 5 साल में उनके क्या मंसूबे हैं उसका सारा उसमें लिखान है। पूरे मैनिफेस्टो में, उनके पूरे ढकोसला पत्र में एक बार भी मध्यम वर्ग शब्द नहीं है। भाइयों बहनों, ऐसी Congress को आप माफ कर सकते हैं क्या? इसलिए Congress से सतर्क रहिए, चौकीदार की तरह चौकन्ने रहिए।